Welcome back, स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल TECHNICALWASIM। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आप अपना Aadhar Card अपडेट करते हो या आप अपना Aadhar Card न्यू एनरोल करते हो तो उस Enrollment ID के ज़रिए आप अपना Aadhar Card का स्टेटस चेक कैसे कर सकते हो। यूआई यूडीआई ने न्यू पोर्टल खोला है, उसमें बहुत दिक्कत होती है कि आप अपना Aadhar Card का जो स्टेटस है वो चेक नहीं कर पाते हो। तो सबसे पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल वीडियो आप तक पहुंच सके। सब्सक्राइब तो करोगे नहीं, एक नंबर के कमीने हो, चलो कोई नहीं, आपकी हेल्प हो जाए मुझे उसमें भी खुशी है। तो सबसे पहले आपको ओपन करना होगा अपने मोबाइल फ़ोन का या पीसी का क्रोम ब्राउज़र। ओपन करने के बाद आपको सर्च करना होगा U I D A I. U D I search करने के बाद आपके सामने यूडीआई का ऑफिशियल पोर्टल ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको इस पोर्टल को ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे माय आधार शो हो गया, तो इस पे आपको साइड क्लिक करना होगा। साइड क्लिक करने के बाद आपके सामने थर्ड नंबर पे चेक Aadhar status, तो इस पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यूडीआई का जो लॉगिन पेज है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको थर्ड नंबर पे, फोर्थ नंबर पे आपको check enrolment and update status पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको उसके बाद आपको यहाँ पे अपना Enrollment ID डालना होगा। यहाँ पे आपको एक चीज ध्यान देने वाली होगी जो आप गलती करते हो। सबसे पहले आपको 14 डिजिट Enrollment ID जो है वो यहाँ पे डालनी होगी। डालने के बाद आपको पहले यहाँ पे दिखाया भी गया है वाई वाई, आप देख सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे ईयर डालना होगा। ईयर डालने के बाद आपको उसके बाद आपको मंथ डालना होगा। मंथ डालने के बाद आपको डे डालना होगा। डे डालने के बाद आपको यहाँ पे दिखाया गया है, आप देख सकते हो हॉर्स, ये डालना होगा। उसके बाद आपको मिनट्स डालने होंगे, उसके बाद आपको सेकंड्स डालने होंगे। तो सबसे पहले आपको सबसे पहले आपको यहाँ पे डालनी होगी अपनी Enrollment ID। तो चलिए हम डालते हैं Enrollment ID।
14 डिजिट enrolment ID डालने के बाद आपको मैंने पहले भी बताया, सबसे पहले आपको डालना होगा ईयर, जैसे मैंने डाल दिया। ईयर डालने के बाद आपको डालना होगा अपना मंथ, मंथ डालने के बाद आपको डालना होगा डे, डे डालने के बाद आपको यहाँ पे डालना होगा अपना टाइम। टाइम डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे एंटर करना होगा, जो यहाँ पे आपको शो होगा कैप्चा। कैप्चा डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना होगा सबमिट पे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे शो हो गया your Aadhaar has been generated while your Aadhaar is being printed and posted to you, please download e Aadhaar from U D I dot G O V dot in. यानी ये जो आधार कार्ड का स्टेटस है वो कंप्लीट हो गया है और आधार भी जनरेट हो गया है। अगर आपको यहाँ पे स्टेटस में दिखाएगा कि आपका आधार कार्ड अगर रिजेक्ट हुआ होगा ड्यू टू टेक्निकल एरर और कुछ एरर, तो वो आपको यहाँ पे शो होगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी दोस्तों वीडियो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।